नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। दूसरे चरण की शिक्षक बहाली का डेट जारी। Bihar के कई शहरों में पटाखों पर रहेगी पूरी तरह से रोक। पराली जलाने वाले किसानों से फसल नहीं खरीदेगी Bihar सरकार। BPSC से चयनित शिक्षकों की posting के लिए चार उपनिदेशकों को मिला जिम्मा। पाकिस्तान की हार के बाद हरभजन सिंह ने खराब अंपायरिंग को लेकर उठाए सवाल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। दूसरे चरण के शिक्षक बहाली का डेट जारी। Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से Bihar शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण के परीक्षा के लिए आवेदन करने की डेट जारी कर दी गई है, जिसके अनुसार इसके लिए आवेदन की शुरुआत नवंबर से होगी। मालूम हो कि दूसरे चरण में करीब एक लाख दस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। वहीं अब इसको लेकर Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग से अधियाचना मिलने के बाद BPSC की ओर से नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें कि BPSC की ओर से जारी किए गए पत्र के अनुसार आवेदन की प्रक्रिया तीन नवंबर 2023 से शुरू हो सकती है, जो कि 14 नवंबर 2023 तक जारी रहने की संभावना है। वहीं नियुक्ति के लिए परीक्षा का आयोजन 7 दिसंबर 2023 से 10 दिसंबर 2023 तक होने की संभावना है। हालांकि BPSC की ओर से यह भी कहा गया है कि इन तारीखों में बदलाव भी किए जा सकते हैं। Bihar के कई शहरों में पटाखों पर रहेगी पूरी तरह से रोक। इस बार दीपावली में Bihar के चार शहरों में पटाखों के इस्तेमाल पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है, यानी कि इन चार शहरों में किसी भी तरह के पटाखों का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। बता दें कि यह निर्णय Bihar प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार प्रदूषण की समस्या को देखते हुए लिया गया है। मालूम हो कि राज्य के चार शहरों के अलावा अन्य शहरों में केवल ग्रीन पटाखों की अनुमति दी गई है। ऐसे में जिन चार शहरों में पूर्ण रूप से पटाखों पर पाबंदी लगा दी गई है, उनमें Bihar की राजधानी पटना, मुजफ्फरपुर, गया और हाजीपुर शामिल है। यह जानकारी Bihar प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की ओर से दी गई है। मालूम हो कि इन दिनों पटना, भागलपुर, पूर्णिया समेत कई जिलों का एक्यूआई खराब के लेवल पर पहुंचने लगा है। पराली जलाने वाले किसानों के फसल नहीं खरीदेगी Bihar सरकार। Bihar में बढ़ते वायु प्रदूषण को देखते हुए Bihar सरकार की ओर से सख्त कदम उठाए गए हैं। बता दें कि राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा सभी जिलाधिकारियों को निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि Bihar सरकार की ओर से राज्य के उन किसानों से धान की खरीद नहीं की जाएगी जो पराली जलाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि बार बार पराली जलाने वालों के खिलाफ निरोधात्मक कार्रवाई की जाएगी। मुख्य सचिव के द्वारा फसल अवशेष प्रबंधन की बैठक में सभी को निर्देश देते हुए कहा गया कि पराली जलाने वाले किसानों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनके डीबीटी पंजीकरण को रद्द कर दिया जाए और उन्हें सभी प्रकार के अनुदान से वंचित रखा जाए। इसके अलावा उन्हें धान अधिप्राप्ति के लाभ से भी वंचित रखा जाए। शिक्षक भर्ती से जुड़ी शिकायतें इस दिन तक करें दर्ज। Bihar में इन दिनों छात्रों के द्वारा BPSC के द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा में धांधली का आरोप लगाया जा रहा है। इसी को देखते हुए आयोग के द्वारा शिक्षक अभ्यर्थियों को अपनी शिकायत दर्ज कराने का मौका दिया गया है। ऐसे में अब शिक्षक अभ्यर्थी इस परीक्षा से जुड़ी अपनी शिकायत 29 अक्टूबर से 12 नवंबर 2023 तक आयोग की वेबसाइट पर दर्ज करा सकते हैं। इसको लेकर आयोग की ओर से नोटिस भी जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि कट ऑफ मार्क्स जारी होने और मार्कशीट जारी होने पर कोई शिकायत है तो अभ्यर्थी अपनी शिकायत परीक्षा नियंत्रक के पास भेजे। वहीं दूसरी ओर BPSC चेयरमैन अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर पोस्ट शेयर कर कहा गया है कि शिकायतकर्ताओं को झूठ फैलाने का परिणाम भुगतना पड़ सकता है, इसलिए शिकायत करने से पहले अभ्यर्थी जांच ले। Bihar की सभी पंचायतों में होंगे सुधा दूध के बिक्री केंद्र। Bihar राज्य मिल्क कोऑपरेटिव फेडरेशन लिमिटेड की ओर से बहुत जल्द ही राज्य के सभी पंचायतों में सुधा बिक्री केंद्र खोले जाएंगे, जिसमें पैकेट बंद दूध और दुग्ध उत्पाद मिलेंगे। इसके लिए तैयारी भी शुरू कर दी गई है। बता दें कि बूथों के खुलने से रोजगार के भी अवसर पैदा होंगे। इस कदम से आने वाले पाँच वर्षों में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से लगभग तीस हजार युवाओं को रोजगार मिलेगा। वहीं इसके अलावा पंचायतों तक बिक्री केंद्र खोलने के लिए कॉम्फेड के द्वारा पैकिंग में सुधार और कोल्ड चेन स्थापित किए जा रहे हैं। नई पैकिंग मशीन लगाई जा रही, नए डेयरी संयंत्र स्थापित किए जा रहे, पुराने को सुदृढ़ किया जा रहा और साथ ही डेयरी संयंत्र की क्षमता को बढ़ाकर 40 लाख लीटर रोजाना से इक्यावन लाख लीटर रोजाना करने की तैयारी कर रही है। बता दें कि इसका लक्ष्य अगले पांच वर्षों में खुदरा विक्रेताओं की संख्या बढ़ाकर छप्पन हजार करने की है। Bihar के 11 विधान पार्षदों का कार्यकाल मई 2024 में होगा समाप्त। Bihar के 11 विधान पार्षदों का कार्यकाल 6 मई 2024 को समाप्त होने वाला है। बता दें कि विधान परिषद में जिन 11 सदस्यों की सीट खाली हो रही है, उसमें जेडीयू की तरफ से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, मंत्री संजय झा, खालिद अनवार और रामेश्वर महतो के नाम शामिल है। वहीं बीजेपी की ओर से तीन विधान परिषद मंगल पांडे, संजय पासवान और सैयद शाहनवाज हुसैन के नाम शामिल हैं। इसके अलावा राजद से दो सीट और कांग्रेस के एक सीट खाली होने वाले हैं, जिसमें राजद से Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और रामचंद्र पूर्वे का नाम शामिल है। वहीं कांग्रेस से प्रेमचंद्र मिश्रा की सीट खाली होने वाली है। इसके अलावा एक सीट Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के बेटे हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष सुमन का कार्यकाल समाप्त होने वाला है। BPSC से चयनित शिक्षकों की पोस्टिंग के लिए चार उपनिदेशकों को मिला जिम्मा। इधर लोक सेवा आयोग द्वारा ली गई शिक्षक भर्ती परीक्षा में चयनित एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षकों को स्कूल आवंटित करने के लिए Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा एक सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है, जिसकी मदद से शिक्षकों को स्कूल आवंटित किए जाएंगे। इस बारे में विभाग के मिली जानकारी के अनुसार सॉफ्टवेयर में तमाम जानकारी अपलोड कर दी गई है। इस आलोक में शिक्षक रैंडमाइजेशन संबंधित जिलों से प्राप्त प्रस्ताव पर आगे की कार्रवाई किया जा रहा है। वहीं शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा इसके आलोक में चार उपनिदेशकों को प्रोग्रामर के साथ प्रतिनियुक्ति किया गया है, जो इन सभी कार्यों का गंभीरता पूर्वक निष्पादन करेंगे। मालूम हो कि अपर मुख्य सचिव की ओर से जिन चार उपनिदेशकों को इसकी जिम्मेदारी दी गई है, उनमें प्राथमिक शिक्षा के उपनिदेशक संजय कुमार चौधरी, माध्यमिक शिक्षा के उपनिदेशक अब्दुल सलाम अंसारी, प्राथमिक शिक्षा के उपनिदेशक नीरज कुमार और माध्यमिक शिक्षा के उपनिदेशक अमर भूषण के नाम शामिल है। वहीं इस कार्य के लिए नोडल अधिकारी Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के अपर राज्य परियोजना निदेशक रविशंकर सिंह को बनाया गया है।
शराब माफियाओं को पकड़ने गई पुलिस टीम पर हमला। Bihar में वर्ष 2016 से पूर्ण रूप से शराबबंदी लागू है, लेकिन इसके बावजूद भी इनसे जुड़े मामले में कोई खास कमी देखने को नहीं मिल रही। वहीं इन दिनों माफियाओं के हौसले इतने बढ़े हुए हैं कि वो पुलिस पर भी हमला करने से नहीं चूक रहे। इसी कड़ी में एक बार फिर से छपरा जिले के तलैया थाना क्षेत्र के खराटी गाँव में गुप्त सूचना के आधार पर शराब के खिलाफ छापेमारी करने गई पुलिस पर शराब माफियाओं के द्वारा पथराव किया गया, जिससे कि सरकारी वाहन क्षतिग्रस्त हो गए। इस बारे में थानाध्यक्ष आशुतोष कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि शराब माफियाओं के द्वारा हंगामा करते हुए पुलिस टीम को चारों तरफ से घेर लिया गया, जिसके बाद वहां चार थानों की पुलिस पहुंची। वहीं मौके पर पुलिस के द्वारा एक महिला शराब कारोबारी की गिरफ्तार भी की गई है और साथ ही उसके घर से भारी मात्रा में शराब भी बरामद किया गया है। महिला रग्बी टीम ने जीता रजत पदक। पैरा एशियाई खेल में Pramod ने जीता स्वर्ण। खेल जगत में Bihar के खिलाड़ियों के द्वारा राज्य का नाम रोशन किया जा रहा। बता दें कि एक तरफ जहां Bihar महिला रग्बी टीम के द्वारा गोवा में चल रहे सैंतीसवें नेशनल गेम्स में रजत पदक अपने नाम किया गया, तो वहीं दूसरी ओर चीन के हांगझाऊ में आयोजित पैरा एशियाई खेल में Bihar के वैशाली के Pramod भगत ने बैडमिंटन पुरुष एकल एस एल तीन में अपने नाम स्वर्ण पदक करते हुए इस प्रतियोगिता में तीन मेडल हासिल कर लिए हैं। ऐसे में इन खिलाड़ियों की उपलब्धि पर Bihar के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, अपर मुख्य सचिव हरजोत कौर बम्हरा, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन संकरन तथा निदेशक सह सचिव पंकज राज्य के द्वारा बधाई और उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं दी गई हैं। Adani Energy लगाएगी उत्तर Bihar में प्रीपेड मीटर। बीते दिन शुक्रवार को North Bihar power distribution company limited और Adani energy solution private limited और नागार्जुन कंस्ट्रक्शन कंपनी के बीच अग्रीमेंट हुआ है, जिसके तहत अब उत्तर Bihar के कुछ जिलों में प्रीपेड मीटर लगाए जाएंगे, जिसमें पूर्णिया, कटिहार, अररिया समेत कई जिलों के नाम शामिल है। मालूम हो कि इनके बीच कुल सत्ताईस दशमलव नौ नौ लाख स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने को लेकर करार हुआ है। यह काम वर्ष 2024 से लेकर वर्ष 2026 तक चलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar प्रीपेड स्मार्ट बिजली मीटर लगाने में सबसे टॉप पर है। अब तक राज्य में 20 लाख से अधिक स्मार्ट प्रीपेड मीटर लग चुके हैं। इसी को देखते हुए हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा देश के अन्य राज्यों को Bihar के तर्ज पर स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने की बात कही गई थी। वहीं इसके अलावा बिजली विभाग की ओर से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगवाने के लिए आम लोगों को जागरूक करने का भी काम किया जा रहा। पटना आनंद विहार के बीच चलेगी छह स्पेशल ट्रेनें। दीपावली और छठ पूजा में वापस अपने घर आने वाले यात्रियों की भीड़ को देखते हुए रेलवे की ओर से कई पूजा स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। इसी कड़ी में अब रेलवे की ओर से पटना आनंद विहार, सहरसा, नई दिल्ली सहित छह पूजा स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि जिन छह पूजा स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है उनमें पहली ट्रेन शून्य आठ चार सात सात और शून्य आठ चार सात आठ भुवनेश्वर आनंद विहार टर्मिनस भुवनेश्वर स्पेशल है, जो कि नेसुबो गोमो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के रास्ते चलेगी। वहीं दूसरी ट्रेन शून्य पाँच छह पाँच आठ और शून्य पाँच छह पाँच सात गुवाहाटी आनंद विहार टर्मिनस गुवाहाटी स्पेशल शामिल है, जो कि बरौनी पाटलिपुत्र पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के रास्ते चलेगी। तीसरी ट्रेन शून्य दो तीन आठ तीन और शून्य दो तीन आठ चार कोलकाता दिल्ली कोलकाता स्पेशल ट्रेन है जो धनबाद गया पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन के रास्ते चलेगी। चौथी ट्रेन शून्य चार शून्य शून्य दो शून्य चार शून्य शून्य एक Anand Vihar terminus Patna Anand Vihar terminal special शामिल है। पांचवी ट्रेन शून्य तीन दो शून्य एक और शून्य तीन दो शून्य दो Patna Anand Vihar terminus Patna special train शामिल है और छठी ट्रेन शून्य चार शून्य दो दो और शून्य चार शून्य दो एक नई दिल्ली सहरसा नई दिल्ली स्पेशल ट्रेन शामिल है। संस्कृत की परीक्षा में इस्लाम का सवाल पूछने पर भड़के गिरिराज। बीजेपी सांसद और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा Bihar में संस्कृत की परीक्षा में इस्लाम से जुड़े सवाल पूछने पर कड़ी आपत्ति जताई गई है। उन्होंने कहा कि लालू और नीतीश Bihar को इस्लामिक स्टेट बनाने की कोशिश कर रहे हैं और संस्कृत का इस्लामीकरण करना चाह रहे हैं। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि आज समय रहते नहीं जगे तो वह दिन दूर नहीं जब सभी लोगों को नमाज पढ़ने जाना पड़ेगा। Bihar में संस्कृत की परीक्षा में इस्लाम से जुड़ा सवाल पूछा गया है जो चौंकाने वाला है। संस्कृत बोर्ड के अध्यक्ष का कहना है कि यह सिलेबस में है। उन्होंने कहा कि अगर नमाज पढ़ना है तो नीतीश कुमार जाकर पढ़ें, हमारे ऊपर प्रहार न करें। हम लोग गांव-गांव जाकर संस्कृत के इस्लामीकरण का विरोध करेंगे। प्रशांत किशोर का Rahul Gandhi पर बड़ा हमला। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने Bihar के संदर्भ में Rahul Gandhi और कांग्रेस के जमीनी हकीकत की पोल खोलते हुए कहा कि Rahul Gandhi को Bihar से क्या मतलब है। आप बताइए जरा कि Rahul Gandhi को Bihar में पिछली बार कब देखा था? Bihar के मुद्दे पर कभी बोलते हुए सुना आपने? कांग्रेस ने तो 40 सालों तक Bihar को बर्बाद किया है। यही कारण है कि Bihar की जनता ने इतनी समझदारी दिखाई कि कांग्रेस को Bihar से पूरे सिरे से काट कर फेंक दिया। आज कांग्रेस का Bihar में कोई नाम लेने वाला नहीं। उन्होंने कहा कि कई बार मुझसे कहते हैं कि आप कांग्रेस की शिकायत नहीं करते हैं। कांग्रेस ने जो Bihar में गलती की उसका खामियाजा उन्होंने भुगता। Bihar में कांग्रेस साल 1990 तक रूलिंग पार्टी हुआ करती थी। आज कांग्रेस का पाँच प्रतिशत वोट Bihar में नहीं है। Bihar में 1990 के बाद से जो तीन दल हैं पिछले बत्तीस सालों से Bihar को चला रहे हैं वो हैं लालू, नीतीश और भाजपा। तो इन तीनों पर सवाल नहीं खड़ा करेंगे तो क्या शिवसेना पर सवाल खड़ा करेंगे? दक्षिण भारत के तीर्थ स्थलों का Munger से टिकट करा भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन से करे दर्शन। भारतीय रेलवे की अधिकृत Indian railway catering and tourism corporation के द्वारा दिसंबर महीने में भारत गौरव टूरिस्ट ट्रेन से दक्षिण भारत के प्रमुख तीर्थ स्थल जैसे तिरुपति, मीनाक्षी मंदिर, रामेश्वरम, कन्याकुमारी, त्रिवेंद्रम और मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग का दर्शन करवाएगी। ऐसे में अगर आप भी इन तीर्थ स्थलों का दर्शन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपना टिकट की बुकिंग Munger व जमालपुर स्टेशन पर भी आईआरसीटीसी प्रतिनिधि को फोन कर करा सकते हैं। बता दें कि भारत गौरव ट्रेन के कोच को तीन श्रेणियों में बांटा गया है, जिसमें खर्च होने वाले पैसे भी अलग अलग होंगे। बता दें कि इकोनॉमी स्लीपर के प्रति व्यक्ति खर्च बाईस हजार सात सौ पचास रुपए, थ्री एसी स्टैंडर्ड में प्रति व्यक्ति छत्तीस हजार एक सौ रुपए और कंफर्ट थ्री एसी के लिए प्रति व्यक्ति उनतालीस हजार पाँच सौ रुपए यात्रा खर्च करने होंगे।
पाकिस्तान की हार के बाद हरभजन सिंह ने खराब अंपायरिंग को लेकर उठाए सवाल। बीते दिन विश्व कप 2023 में पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए मैच में पाकिस्तान की टीम को एक विकेट से हार मिली। वहीं पाकिस्तान को मिली हार के बाद भारतीय टीम के पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह के द्वारा खराब अंपायरिंग को लेकर सवाल उठाए गए। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा कि खराब अंपायरिंग और खराब नियमों के कारण पाकिस्तान को यह मैच गंवाना पड़ा। आईसीसी को इस नियम को बदलना चाहिए। अगर गेंद स्टंप पर लग रही है तो आउट है, अंपायर ने आउट दिया या नॉट आउट, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, अन्यथा तकनीक का क्या फायदा। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, दूसरे चरण की शिक्षक बहाली के लिए आवेदन की शुरुआत कब से हो सकती है? ऑप्शन ए 14 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 3 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 10 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 7 दिसंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 3 नवंबर 2023। अगला सवाल, Bihar के किन चार शहरों में पटाखों पर पूरी तरह से रोक रहेगी? ऑप्शन ए पटना, मुजफ्फरपुर, गया और हाजीपुर, ऑप्शन बी पटना, मुजफ्फरपुर, आरा और सिवान, ऑप्शन सी आरा, सिवान, पूर्णिया और राजगीर, ऑप्शन डी पटना, आरा, गया और दरभंगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पटना, मुजफ्फरपुर, गया और हाजीपुर। अगला सवाल, Bihar शिक्षक भर्ती से जुड़ी शिकायत दर्ज करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए 29 अक्टूबर 2023, ऑप्शन बी 5 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 10 नवंबर 2023, ऑप्शन डी 12 नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 12 नवंबर 2023। अगला सवाल, Bihar के 11 विधान पार्षदों का कार्यकाल वर्ष 2024 में कब समाप्त होने वाला है? ऑप्शन ए 6 अगस्त 2024, ऑप्शन बी 6 जून 2024, ऑप्शन सी 5 मई 2024, ऑप्शन डी 6 मई 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 6 मई 2024। अगला सवाल, दक्षिण भारत के तीर्थ स्थलों का आईआरसीटीसी किस ट्रेन से दर्शन करवाने वाला है? Option A Bharat Darshan train, option B Maharaja express, option C Bharat Gaurav tourist train, option D the Deccan Odyssey. इसका सही उत्तर है option C Bharat Gaurav tourist train. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गुड़िया कुमारी मौर्य, गोनर शर्मा, रवि कुमार राम, पार्वती रॉय, नुन्नू गोलू कुमार, कुमोद कुमार, अनवर करीम खान, राकेश कुमार, Pramod कुमार, मोहम्मद फहीम, मदन कुमार, मोहित, मोहम्मद आमिर, उमेश कुमार सिन्हा, मनीष कुमार, सिकंदर कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपने Bihar के कौन कौन से तीर्थ स्थल का भ्रमण किया है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।